जो बीस्वे प्रितिग्या है बाबा साहब ने उसमें कहा है कि मेरा मानना है कि बहुत धर्म ही सद्धर्म है देखे इसमें कोई शक वाली बात नहीं है और आज तो लोग सर्फ सुनु सनाई बात करते हैं बाबा साबने तो अपने जीवन में पूरे जीवन में इसको नकिवल अपनाया पूरे जीवन में उस पर आचरण किया और सब कुछ सारा बाद साहित्त पढ़ने के बाद पाली में जितना साहित्त था सब कुछ पढ़ने के बाद और बाकी सारे धर्म ग्रंतों शास्त्रों को पढ़ने के बाद बाद साब ने निश्कर्स निकाला कि बाद धर्मी सद्धर्म है आकि सद्धर्म के गुण क्या होते हैं सद्धर्म के गुण यही है कि वो सब के कल्यान के लिए हो सद्धर्म के गुण यही है कि वो किसी में भेद भाव ना करे उच नीच का भेद भाव ना करे और सद्धर पूरी गहराई में जाकर हम सोचें उनका चिंतन मनन करें उनका अध्यन करें और अगर विपश्चना केंद्रों में जाकर विपश्चना के माद्धम से उसको अपने जीवन में अनुभव करें तो हम निश्यतूप से पाएंगे कि बौद धर्म ही भगवान बुद्ध का बताया हुआ धर्म ही सद्धर्म हैं दूसरा कोई धर्म सद्धर्म नहीं हैं क्योंकि सब जाती पात पर आधारित हैं या उच नीच पर आधारित हैं सिर्फ कहते हैं लेकिन उनके आच्रण में कहीं भी समानता नहीं हैं कहीं भी से मुक्ति नहीं है इसलिए बाबसाब डॉक्टरम बेटकर ने कहा कि बौद धर्म ही सद्धर्म है ऐसा मैं मानता हूँ तो जो बीस्वी पृतिग्या है वो ये पृतिग्या है बाबसाब की और हमें भी इसको अपने जीवन में अपनाना चाहिए क्योंकि मैं भी यही कहता मैं भी विपश्चना करके आया हूँ पांच बार मैं विपश्चना करके आया हूँ तो मैं अनुभव से जानता हूँ कि बहुत धर्म ही सद्धर्म है सबके कल्यान का मार्ग है सबकी उन्नती और तरकी का मार्ग है हमें बाबसाब की पृतिग्याओं को अमल में लाना चाह उनका च्छर से पालन करना चाहिए